Hello and welcome back, एक बार आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो Wren and Martin Grammar Book का आज हम सेकंड चैप्टर पढ़ेंगे and that is subject and predicate. तो हम जानेंगे कि Subject हम किसे कहते हैं और Predicate हम किसे कहते हैं। तो Wren and Martin का ग्रामर बुक सबसे अच्छी किताब मानी जाती है, बहुत सारे लोग रिकमेंड करते हैं। मैं भी अपने स्टूडेंट को रिकमेंड करता हूं कि अगर आप अपने ग्रामर के बेसिक्स को ठीक करना चाहते हैं तो आप Wren and Martin के बुक से पढ़ सकते हैं। तो चलिए जानते हैं हम, पहला चैप्टर हम लोग ऑलरेडी कंप्लीट कर चुके हैं और सेकंड चैप्टर में हम लोग पढ़ेंगे Subject और Predicate, Subject क्या होता है और Predicate क्या होता है। तो मैं आपको बिल्कुल सिंपल लैंग्वेज में समझाऊंगा और सिंपल एग्जांपल्स के साथ बताऊंगा कि Subject हम किसे कहते हैं और Predicate हम किसे कहते हैं। आप लोगों का भी डिमांड था कि एक वीडियो अपलोड करने के बाद सर बाकी के वीडियोस भी अपलोड कीजिए, तो आपके डिमांड पे ही मैंने ये सारे वीडियोस बनाना शुरू कर दिया है। तो सेकेंड चैप्टर आपके पास आज के वीडियो में है और अगले वीडियो में हम थर्ड चैप्टर भी आ, बनाएंगे, थर्ड चैप्टर भी आपको मिल जाएगा। तो ध्यान दीजिएगा, सबसे पहले हम जानते हैं Subject के बारे में, Subject हम किसको कहते हैं। हालांकि Subject के बारे में एक बहुत ही मिसकंसेप्शन फैलाया गया कि किसी भी सेंटेंस में हम Subject उसे कहते हैं जो काम करता है। अगर किसी भी सेंटेंस में जो भी चीज़ अगर एक्शन को परफॉर्म कर रहा है, काम कर रहा है, तो वही Subject है। लेकिन ये बिल्कुल गलत डेफिनेशन है, क्योंकि ये डेफिनेशन हर जगह अप्लाई नहीं हो पाता है, कहीं कहीं पर जाकर के ये फ्लॉप हो जाता है। तो अगर किसी सेंटेंस में कोई काम कर रहा है, कोई एक्शन को परफॉर्म कर रहा है, तो ये Subject नहीं हो सकता, ये डूअर होता है। इसे हम कहते हैं, इसे हम डूअर ऑफ द वर्ब कहते हैं। Subject कुछ और चीज होता है। तो मैं आपको Subject का यूनिवर्सल डेफिनेशन बताऊंगा जो कि Wren and Martin के बुक में भी लिखा हुआ है। तो चलिए जानते हैं एक्चुअल में Subject हम किसी सेंटेंस में किसको कहते हैं। तो सिंपल सी बात है कि अगर हम चर्चा करते हैं, अगर हम चर्चा करते हैं, किसी बात के डिस्कशन करते हैं, तो उस चर्चा का कोई तो एक Subject होना चाहिए, कोई तो एक पॉइंट ऑफ डिस्कशन होना चाहिए जिसके बारे में हम चर्चा करें। सिंपल सी बात है कि चलो आज डिस्कशन करते हैं, तो डिस्कशन का टॉपिक क्या है, यानी किस बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो सिंपल सा मतलब है कि अगर हम किस कोई स्टेटमेंट दे रहे हैं, कोई बात बोल रहे हैं, तो वो किसी चीज़ से रिलेटेड दे रहे हैं, किसी व्यक्ति से रिलेटेड हम कोई डिस्कशन करेंगे या कोई बात करेंगे, या कोई वस्तु से रिलेटेड हम कोई कोई बात करेंगे, कोई डिस्कशन करेंगे। तो सिंपल सा मतलब है कि किसी भी सेंटेंस में, किसी भी सेंटेंस में the subject is what और होम। Subject क्या है? व्हाट और होम। मतलब व्हाट और होम का मतलब जो भी चीज या जो भी व्यक्ति हो किसी भी सेंटेंस में जिसके बारे में सेंटेंस है, जिसके बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं, सेंटेंस जिसके बारे में है, उसी को हम Subject कहते हैं। तो किसी को भी चर्चा के विषय में लाना हो तो वो या तो कोई व्यक्ति होगा या कोई वस्तु होगा। तो जो भी, जो भी व्यक्ति या वस्तु से रिलेटेड हम चर्चा कर रहे हैं या सेंटेंस में जिसके बारे में बात कही जा रही है, उसी को हम Subject कहते हैं।
बात क्लियर है आपको? तो ध्यान देना, यहाँ पर हम एग्जाम्पल से समझते हैं। यहाँ पर हमने एक सेंटेंस लिखा, Nidhi dances well, Nidhi dances well. तो यहाँ पर एक चर्चा क्या हुआ कि निधि बहुत अच्छी डांस करती है। तो चर्चा किसके बारे में है? यहाँ पर हम किसके बारे में चर्चा कर रहे हैं? यहाँ पर हम चर्चा कर रहे हैं निधि के बारे में। ये पूरा सेंटेंस किस व्यक्ति के बारे में है? निधि के बारे में है। तो जिसके बारे में भी हम चर्चा करते हैं, डिस्कशन करते हैं, जिसके बारे जो भी सेंटेंस में पॉइंट ऑफ डिस्कशन बनता है उसी को हम क्या कहते हैं, सब, अ, सेंटेंस का Subject कहते हैं। और एक और मिसकंसेप्शन है कि सेंटेंस में Subject हमेशा शुरू में ही आता है। ये बिल्कुल गलत बात है। ये जरूरी नहीं है कि हमेशा सेंटेंस में जो पहला वर्ड रहेगा वही Subject होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है। Subject अलग-अलग पोजीशन पे भी हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको पोजीशन से मतलब नहीं रखना है, यहाँ पर मतलब रखना है कि चर्चा का विषय कौन है, किसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। तो यहाँ पर हम डिस्कशन कर रहे हैं निधि के बारे में। तो निधि क्या है? निधि वो व्यक्ति है जिसके बारे में चर्चा कर रहे हैं, और जिसके बारे में चर्चा कर रहे हैं वही हमारा Subject कहलाता है। तो निधि क्या है? Subject है। तो यहाँ सेंटेंस में जो वर्ड रेड कलर में लिखा हुआ है यही हमारा सेंटेंस का क्या है? Subject है। बात समझ में आ रही है? चलिए एक एग्जाम्पल और लेते हैं। The earth is round, the earth is round. तो यहाँ पर इस सेंटेंस में हम किसके बारे में चर्चा कर रहे हैं? यहाँ पर इस सेंटेंस में हम अर्थ के बारे में चर्चा कर रहे हैं, अर्थ के बारे में चर्चा कर रहे हैं। तो जो भी यहाँ पर हमारा डिस्कशन का चीज है वो कौन है? ये अर्थ है। तो हम कह सकते हैं कि इसके बारे में अगर हम चर्चा कर रहे हैं, डिस्कशन कर रहे हैं, तो यही हमारा क्या है? सेंटेंस का Subject है। यही हमारा क्या है? सेंटेंस का Subject है। तो I hope कि अब आपको क्लियर हो गया होगा कि हम Subject किसको कहते हैं किसी भी सेंटेंस में। चलिए अब जानते हैं हम Predicate के बारे में। Predicate आइए जानते हैं किसको कहते हैं। तो किसी भी सेंटेंस में अगर हम Subject को अलग कर दें तो बाकी जितने भी वर्ड्स बचते हैं, जो रिमेनिंग वर्ड्स होते हैं, उसे ही हम Predicate कहते हैं। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, Predicate का काम क्या होता है? Predicate का काम होता है Subject के बारे में इंफॉर्मेशन देना। तो Predicate हमें कुछ बताती है Subject के बारे में कि Subject क्या है या Subject क्या करता है। See, the predicate tells something about the subject. Subject is, subject is something or someone about, about that we discuss, but predicate, predicate, uh, are the information, uh, related to the subject. तो predicate क्या है? हमें Subject के बारे में जानकारी देता है कि Subject क्या है या Subject क्या करता है। जैसे मैंने बोला कि मोहित के पिताजी एक डॉक्टर है, मोहित के पिताजी एक डॉक्टर है, तो यहाँ पर चर्चा का विषय कौन है? मोहित के पिताजी। और मोहित के पिताजी के बारे में क्या हमारे पास इंफॉर्मेशन है कि वो डॉक्टर है। तो कौन सा सेंटेंस का कौन सा पार्ट हमें मोहित के पिताजी के बारे में बता रहे हैं कि वो क्या है, वो डॉक्टर है, ये कौन बता रहा है? तो Subject के बाद जो वर्ड्स बच रहे हैं ना, वो Subject से रिलेटेड ही इंफॉर्मेशन देने का काम कर रहे हैं। तो यहाँ पर भी वही चीज है। तो ध्यान देना, एक और बात पे ध्यान देना है, कि Predicate में आपको वर्ब जरूर मिलेगा। किसी भी सेंटेंस में कम से कम Subject और एक मेन वर्ब, एक फाइनाइट वर्ब जरूर होता है। तो सेंटेंस में ध्यान दीजिएगा कि जो Predicate होता है, Predicate में आपको वर्ब जरूर मिलेगा। Verb is the main part of a predicate. Predicate में वर्ब के अलावा और भी कई सारे वर्ड्स आपको मिल सकते हैं, बट Predicate में वर्ब का होना बहुत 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 जरूरी है। तो इसलिए यहाँ पर नोट में लिखा गया the predicate of the sentence contains the verb, यानी कि किसी भी सेंटेंस का जो Predicate होता है उसमें आपको वर्ब जरूर मिलेगा। और Predicate क्या काम करता है, ये हमें कुछ बताने का काम करता है। किसके बारे में? Subject के बारे में बताने का काम करता है। तो चलिए सेम एग्जाम्पल है, सेम एग्जाम्पल से हम समझते हैं कि इसी सेंटेंस में, इन सेंटेंसेस में Predicate कौन है। तो सिंपल सा मतलब यह है कि अगर आप Subject को आइडेंटिफाई कर लिए तो बाकी के जो रिमेनिंग वर्ड्स हैं वो सब वो Predicate कहलाएंगे। तो यहां पर देखो Subject कौन है, निधि है, यहाँ Subject निधि है। तो बाकी क्या बच गया, बाकी वर्ड्स बच गया डांसेस वेल। तो ये क्या है, ये Predicate है। तो ये जो है डांसेस वेल, ये क्या कर रहा है, हमें कुछ बताने का कोशिश कर रहा है। किसके बारे में, Subject के बारे में, निधि के बारे में, कि वो डांस करती है। तो वो कौन सा काम करती है, डांस करती है। तो ये जो चीज आप देख रहे हैं डांसेस वेल, यही हमारा Predicate है जो कि Subject के बारे में हमें कुछ एक्स्ट्रा जानकारी देने का काम कर रहे हैं। तो ये जो रेड वाला पार्ट आप देख रहे हैं डांसेस वेल, ये हमारा क्या सेंटेंस का Predicate है। अगेन अगर हम सेकंड एग्जांपल की बात करें तो the earth हमारा Subject है, बाकी अर्थ क्या है, अर्थ से रिलेटेड हमारे पास क्या इंफॉर्मेशन है कि is round. तो ये क्या हो गया, ये हमारा Predicate हो गया जो अर्थ से रिलेटेड हमारे पास जानकारी दे रहे हैं, उसके बारे में हमें कुछ बताने का कोशिश कर रहे हैं। और एक बात आपने नोटिस किया कि देखो यहाँ पर आपको Predicate में वर्ब मिल रहा है, डांस यहाँ पर वर्ब है, और यहाँ पर वर्ब कौन है, is round verb है। तो सिंपल सी मतलब है किसी भी सेंटेंस में Subject वो होता है जिसके बारे में हम डिस्कशन करते हैं, और किसी भी सेंटेंस में Predicate वो होता है जो हमें Subject के बारे में जानकारी देता है कि Subject क्या है और Subject क्या करता है। और आसानी से अगर एक बार आपने Subject को आइडेंटिफाई कर लिया तो Predicate को पहचानना और भी आसान हो जाता है, क्योंकि Subject को छोड़ देने के बाद जितने भी वर्ड्स बचते हैं ये सारे वर्ड्स Predicate कहलाते हैं। I hope कि आपको अब तक बहुत अच्छे से Subject और Predicate के बारे में समझ में आ गया होगा। चलिए मैं यहाँ पर आपको फाइव सेंटेंसेस देता हूँ और इन सेंटेंसेस में आपको आइडेंटिफाई करना है कौन Subject है कौन Predicate है, यानी Subject और Predicate को सेपरेट करना है। तो आइए यहाँ पर मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। देखो क्या डायरेक्शन दिया हुआ है, in the following sentences separate the subject and the predicate. आपको दिए गए सेंटेंसेस में बताना है कौन Subject और कौन Predicate है। तो पहला सेंटेंस देखो क्या बोल रहा है। पहला सेंटेंस बोल रहा है Edison invented the phonograph.
तो यहाँ पर चर्चा हम किसके बारे में कर रहे हैं? यहाँ चर्चा का विषय फोनोग्राफ नहीं है, चर्चा का विषय एडिसन है। एडिसन के बारे में हम डिस्कशन कर रहे हैं कि एडिसन, एडिसन ही वो व्यक्ति थे जिन्होंने फोनोग्राफ का इन्वेंशन किया। तो चर्चा का विषय यहाँ पर एडिसन है, तो इसलिए एडिसन क्या हो गया, ये सेंटेंस का Subject है। तो Subject को अगर हम अलग कर देते हैं तो बाकी के जो वर्ड्स बच जाते हैं, जैसे इन्वेंटेड द फोनोग्राफ, ये क्या है, ये हमारा सेंटेंस का Predicate है जो कि एडिसन के बारे में इंफॉर्मेशन देने का काम कर रहा है। अगला सेंटेंस अगर हम देखें तो nature is the best physician. यहाँ चर्चा किसके बारे में कर रहे हैं, नेचर के बारे में कर रहे हैं। तो नेचर क्या हो गया, ये सेंटेंस का Subject हो गया, नेचर सेंटेंस का Subject हो गया। और बाकी के जो रिमेनिंग वर्ड्स है, रिमेनिंग पार्ट है, ये हमारा क्या है, ये Predicate है, क्योंकि ये नेचर से रिलेटेड कुछ इंफॉर्मेशन हमें दे रहा है। और ध्यान दीजिएगा किसी भी सेंटेंस का दो मेन कंपोनेंट्स होता है, एक Subject और दूसरा Predicate. वैसे और भी चीजें हो सकती है, बट, आ, मेनली अगर देखा जाए तो दो कंपोनेंट, Subject और Predicate. नेक्स्ट सेंटेंस की बात करें तो नेक्स्ट सेंटेंस में है the early bird catches the worm. ये कहावत भी है, बोलते हैं ना कि जल्दी जागने वाला को ही फायदा होता है, जो पहले आता है पहले पाता है। तो इसका ये मतलब है, बट सेंटेंस में देखना क्या यहाँ पर Subject कौन है, the early bird catches the worm. तो द अर्ली बर्ड, यहाँ पर चर्चा किसके बारे में कर रहे हैं, अर्ली बर्ड के बारे में कर रहे हैं। तो द अर्ली बर्ड क्या हो गया, ये सेंटेंस का Subject हो गया। बाकी के रिमेनिंग वर्ड जो है कैचेस द वर्म, ये हमारा क्या हो गया, ये हो गया Predicate. चलिए नेक्स्ट सेंटेंस पे बात करते हैं, we should profit by experience. यहाँ पर चर्चा किसके बारे में, वी के बारे में, हम लोगों के बारे में। तो यहाँ पर वी क्या हो गया, Subject हो गया, सेंटेंस का Subject. और शुड प्रॉफिट बाय एक्सपीरियंस, ये क्या हो गया, ये हमारा सेंटेंस का Predicate है। तो आखिरी सेंटेंस भी देख लेते हैं, the children are playing cricket. भाई चर्चा किसके बारे में हो रही है, बच्चों के बारे में हो रही है, चिल्ड्रेन के बारे में हो रही है। तो यहाँ पर द चिल्ड्रेन क्या हो जाएगा, ये हमारा सेंटेंस का Subject हो जाएगा। और बाकी के जो चीजें बच रही हैं जो कि Subject के बारे में जानकारी दे रहा है कि Subject क्या कर रहा है या Subject क्या है, ये हमारा Predicate है। तो आई होप कि अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा कि Subject और Predicate हम किसे कहते हैं। आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में लिखकर जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक और शेयर जरूर करें। आपसे मैं मिलूंगा अगले वीडियो में थर्ड चैप्टर के साथ, जिसमें मैं आपको बताऊंगा फ्रेज और क्लाउज के बारे में, फ्रेज किसे कहते हैं और क्लाउज किसे कहते हैं। Till then, thank you so much for watching this video. Take care.